पंद्रह साल की एक छोटी उम्र की बच्ची के साथ जो बलात्कार हुआ था, पांचवा महीने का प्रेग्नेंट था। जब ये केस देने दर्ज करने जाते हैं police स्टेशन तो इनको बोल दिया जाता है अगर तुम police स्टेशन में केस करोगे तो तुम्हारा को इस गांव से बहिष्कार किया जाएगा। ऊंचे जात के जो लोग हैं वो लोग उसके साथ गैंगरेप किया था। There is no one arrested in this case. अभी ढूंढ रहे हैं बोल के अड़ाफा उड़ाफा बातें कर रहे हैं। कहाँ ये, ये कांग्रेस सरकार, दलितों की सरकार, कहाँ है सरकार? ये होराटा, ये बंद कार्यक्रम में आप शामिल हो जाइए और दलितों के ऊपर जो अत्याचार चल रहा है इसके ध्वनि बनिए। आज हम मादिगा दंडोरा मादिगा मीಸಲಾತಿ ಹೋರಾಟ समिति के तरफ से पत्रिका गोष्ठी करने आए हैं। विषय है यादगिरी जिले का कोडेकल ग्राम, कोडेकल गांव में एक दुर्घटना घटी थी एक बीस दिन पहले, जो है पंद्रह साल की एक छोटी उम्र की बच्ची के साथ जो बलात्कार हुआ था। बलात्कार होके पांचवा महीने का प्रेग्नेंट था। उसके बाद उनके घर वालों को मालूम हो गया। बाद में कौन है इसके पीछे, कौन है ये करे सो बोल के गए तो जो ऊंचे जात के जो लोग हैं, सुवर्णीय जो बोलते हैं, वो लोग उसके साथ गैंगरेप किया था। वो विषय जब बाहर आया तो वो विषय का पकड़ के हमारा मादिगा दंडोरा समिति वो गांव को विजिट किया, वो फैमिली को विजिट करके पूछताछ करने के बाद मालूम हो गया कि ये बहुत सालों से हमारे दलित समुदाय के साथ ये अत्याचार अन्याय होते ही आ रहा है, लेकिन कौन भी इसको बाहर लाने का सामर्थ्य नहीं था। आज के दिन में ये विषय बाहर आया है। उसके बाद police जो अधिकारी है वो जुडिसडिक्शन के जो police अधिकारी है उनका भी कुछ भी नहीं, इग्नोरेंस हुआ है। और आंगनवाड़ी कार्यकर्ता जो महिला ಮತ್ತು ಮಕ್ಕಳ women and child development authorities है वो भी totally they are totally ignoring this matter. क्यों बोले तो हमारे ये पिछड़े जात के लोग हैं, ये दलित समुदाय के लोग हैं बोल के ये मैटर को उधर ही दबाने का प्रयत्न किया वो लोगों ने। लेकिन आज हमारा मादिगा दंडोरा समिति को जब मालूम हुआ थर्टी डिस्ट्रिक्ट्स और Mandakrishna Madiga the national president of MRPS उनके आदेश के प्रकार नरसप्पा दंडोरा उनके नेतृत्व में आज हम तीस जिले में पूरा हर जिला में हम प्रेस मीट कर रहे हैं। और यादगिरी जो जिले में जो घटना घटी है वो जिले बंद करने का सोच के तीस नवंबर तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस को हम यादगिरी बंद का एक प्रतिभटन रखे, शांतियुत प्रतिभटन। तो इसके लिए इसके पीछे जो जिसका जिसका हाथ है, जो ये दुर्घटना घटने के पीछे ये ಕಾಣದ ಕೈಗಳು बोले तो नहीं दिखने वाला हाथ जो बोलते हैं, ये करने के लिए जो जिसका जिसका कॉन्स्पिरेसी हुआ है और जब ये केस देने दर्ज करने जाते हैं police स्टेशन तो इनको बोल दिया जाता है अगर तुम police स्टेशन में केस करोगे तो तुम्हारा को इस गांव से बहिष्कार किया जाएगा. तो और पूरे दुकानों को जो गांव में जो तरकारी दुकान, जो हेयर कटिंग के शॉप है और ये बुक्स और बुक स्टॉल्स के पूरे जो ब- किरानी अंगड़ी, वो सब तरफ बोल दिया जाता है अगर ये लोग, ये समुदाय के लोग तुम्हें पूछने आए, केस कर रहे हैं, अगर ये लोग अगर आए तो इनको निराकार करो, ये जात को तुम आगे स- लगा लो मत, इनको दूर भेजो हमारे से बोल के पूरा गांव गांव में हमारे को क्या है बोले तो हताश कर दिया है. हमारे लोग जब पूरा चिंतित हो के हमारे जो वंचित समुदाय है वहाँ की, जो बहुत जो है ना उनका हालत बहुत बिगड़ गई थी. जब हम उनके नज़र में आए तो उसके ऊपर लाइट गिरा तो पूरे अब यादगिरी जिला में हम हायर अथॉरिटीज़ को भी इंफॉर्मेशन करें तो भी पोक्सो कायदे के अंदर ये 15 इयर्स की एक नाबालिग लड़की के साथ अत्याचार होता है और प्रेग्नेंट होती है पाँच महीने की प्रेग्नेंट भी होती है, फिर भी इसका कोई हल नहीं निकलता. जब हायर अथॉरिटीज़ को जाते हैं तो अभी तक भी ये घटना घट के 20 दिन हुआ तो भी इसके बारे में कोई चक्कर नहीं उखाड़ रहा है. There is no one arrested in this case. अभी ढूंढ रहे हैं बोल के अड़ाफा उड़ाफा बातें कर रहे हैं. क्या यही चल रहा है? इधर हम कोटनूर में देखते हैं Gulbarga जिला में अगर थोड़ा कुछ छिया गया है और मारपीट थोड़ी हुई है एक महिला पर बोले तो पूरे दस हजार बीस हजार एम एल एम पी सब आके खड़े हो जाते हैं. कहाँ ये ये कांग्रेस सरकार, दलितों की सरकार, कहाँ है सरकार सरकार को ढूंढ रहे हैं तो भी दूरबीन लगा के ढूंढ रहे तो भी नहीं है. क्यों बोले तो हमारे दलित के गृह मंत्री, गृह सचिव है, उन्हें भी नहीं आ रहे, और कल्याण मंत्री का, का, हमारे समाज कल्याण सचिव भी हमारे दलित है, कौन भी इसके खिलाफ, इसके विरुद्ध चक्कर नहीं उठा रहे. और हमारा एक ही है, ये जो हुआ है घटना वहीं वहां होगा, लेकिन कल के दिन में पूरा Karnataka में ये हमारे वंचित समुदाय के लिए बहुत बड़ा अनर्थ है. इसलिए ये विषय को पकड़ते हुए हम पूरे दलित संगठनावादियों को और संग दलित लोगों को हम अपील करना चाह रहे हैं कि आप सब ये होराटा, ये बंद कार्यक्रम में आप शामिल हो जाइए और दलितों के ऊपर जो अत्याचार चल रहा है इसके ध्वनि बनिए. क्यों बोले तो आज हम एकजुट नहीं बने तो हमारे साथ ऐसे ही चलते ही रहेगा. कितने सालों तक, दशकों से हमारे ऊपर अत्याचार चल रहा है, अन्याय चल रहा है, वंचित लोगों को और दबाया जा रहा है. इसके ऊपर, इसके खिलाफ जाने वालों को भी बंद किया, उनको भी दबाया जा रहा है. तो इसके मुद्दे में ये police अधिकारी जो इसमें निर्लक्ष्यतना किया है, जो महिला एंड ಮತ್ತು मಕ್ಕಳ ಅಧ್ಯ ये अधिकारी जो है, इनको अमानत किया जाए. हमारा एक ही कबेड़ी के यहाँ पर अमानत एक जिले में तुम करो, बाद में दूसरे जिला में अधिकारी अपना अपना काम संभालेगा. अगर नहीं करेंगे तो कल के दिन भी ये रिपीट करने के लिए Karnataka सरकार इसको होने रहेगा. वो बात बोलते हुए हम आपको जागृति मोड़ रहे हैं, जो आने वाली तीस तारीख को उनको अमानत कर दिया जाएगा, नहीं तो हम उग्र होराटा हमारे को किसी स्टेज पर भी जाने में आप नहीं रोक पाएंगे बोल के हम आपके मुखांतर बोलने को चाहते हैं. धन्यवाद।